हम सब election की तयारी में लगे हुए हैं और election training के बाद अब हम अपनी duty को लेकर बहुत जादा concentrated हैं हम बहुत जादा चिंतित भी है थोड़ी anxiety भी है तो आईए इस anxiety को कम करते हैं खतम करते हैं बात करूँगा आज micro observer के तोर पर अगर आपकी duty लगी है तो उसके विशह में किस तरह से ये duty होती है मेरे कुछ अपने अनभब भी इस duty को करते समय मैं इस वीडियो में शामरी करूँगा लेकिन इससे पहले एक disclaimer बता देना चाहता हूँ कि मैं एक academic perspective से यानि सिर्फ learning के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ इस वीडियो को लेकर जो भी आपकी queries या आपकी शंकाएं हैं उसको लेकर official verdict पर focus करें हाला कि इस बात को भी तैमानिएगा कि ये अनुभव आधारित ग्यान है और इससे ज़्यादा बहतर कोई और चीज authentic नहीं भी हो सकती तो चलिए बात करते हैं हम micro observer की तो सबसे तरह माइक्रो ऑब्जर्वर क्या होता है माइक्रो ऑब्जर्वर को हो सुक्षम प्रेक्षक के तौर पर जानते हैं जो election commission of की इंप्लॉईस का माना जाता है क्योंकि सेंटल कोवनिंट की कर्मचारी के इंद्र के तहट आते हैं और इस बावत यह माना जाता है कि वह observation का काम जो हमारा state की जो machine ली है उसके उपर record करेगी लेकिन इस बात में भी कई बार गुंजाइश नहीं रहती कि ऐसा confirm ही हो कुछ प्रकरणों में चीज़े बदल सकती हैं जब आप सुक्ष्म प्रिक्षक बनते हो तो micro observer के दौर पर आपकी duty लगती है एक fair election की process को observe करने के लिए चुकि आप चुराओ आयों की आँख है आप उनके कान है या आप उनका validation है तो इसलिए observer के माधियम से आप जन्रा अब्जर्वर के माधियम से आप election commission को report करते हो और प point of reference में जहां पर कोई भी सम्वेधन शील पूथ हो सकता है वहां पर आपकी नियुक्ति हो सकती है एक के एक से ज़्यादा बूथों पर भी आपकी नियुक्ति की जा सकती है केवल और केवल 18 points की report micro observer को देनी होती है लेकिन इसका मतलब सिर्फ यह नहीं है कि हमें कोई 18 points पर टिक भर करना है यह शायद बात प्रेक्टिकल नहीं है प्रेक्टिकल बात यह है कि आपको पूरे election process के अंदर अगर हमारे यहां चुनाव साथ बजे सुरू होना है डॉट और उससे सही डेड़ घंटा पहले हमें मोग पोल की प्रक्रिया सुरू दर्मिया निसाड़े पां प्रोसेस को फॉलो कर रहे हैं कोशिश यह करिए कि आप उस टीम के एक ऊपर कोई भार बन करना रहें बंकियों की मित्र बनकर एजा हुमन बींग वहां उनके साथ खड़े रहें चीजों को सीखें और अगर आपको लगता है तो उन पर सला वर्बल प्लैटफॉर्म पर दे सकते हैं उन्हें हिदायक दे सकते हैं और यह फ्रेंडली टोन में होनी चाहिए जहां तक आपके काम की सुगात की बात होती है तो काम आप सबसे पहले माइक्रो अब्जर्वर के काम में सबसे बड़ा आपका काम है कि आप देखें किस तरह से मॉक पोल की प्रक्रिया हुई कि तो कि क्या मॉक पोल कराते समय पोलिंग एजटंस थे कितने थे पोलिंग एजेंड ने उस प्रक्रिया को देखा मॉक पुल निर्हरत अवधी में तैय कर लिया गया उसके बाद मशीनों को प्रॉपर तरीके से पैक करके सील करके प्रॉपर टाइम पर एलेक्शन सुरू ह हो गया और अगर आपने या आपकी टीम ने यह सब कर लिया तो 50-80% मतदान सक्सेस्फुल हो जाएगा इस बात की गैरंटी है यह मैं अनुभव से कहरा हूं पहला बोट जब पढ़ने का समय हो तो आप पियों से बोले या उनकी समझाइज ने या वो जानते भी होंगे कि उन को लेकर कि आपको मशीन को कैसे कलेक्ट करना है यह मैं अरड़ी अपने कुछ वीडियो में बता चुका हूं आपके पास और भी मांधियम होंगी उनसे भी इस बात को वरिफाई करके अपनी इवियम को कनेक्ट करिए उनको वर्किंग मोड मेर लाइए बवस्त रखिए और उसके बाद मौक पोल के बाद पर्चियों को जो पर्चिया निकली है उनको काले दस्तावेज में रखिए सब कुछ सेट करिए उसके बाद सीलिंग करिए सीलिंग करते समझ ध्यान रखेगा हमें किसी भी हाल में क्लोज का बटन नहीं दवाना है CRC का मतलब आप सब जानते हैं CRC करना एक बहुत इंपॉर्टन एक्टिविटी है जहां पर क्लोज रिजल्ट और जिससे कहना चाहिए आप स्वरी क्लियर रिजल्ट और क्लोज की बात करते हैं क्लोज वाला सी लास्ट में ही दवेगा अनिथा काम नहीं होगा उसके अलावा वीवीपेट से साथ परचिया नॉर्मल ही निकलती है और पचास परचिया निकलेंगी क्योंकि आपको पचास वोट डलवाने हैं यह आप इस गुणान कुरम में रख सकते हैं कि जहां आपको का ग्यान हो कि जो मताता लिस्ट है वो उनके पास होनी चाहिए आपको एक और चीज जो नोट करनी है वो घंटे बार मतदान का प्रिशत महिला कितनी पुरुष कितने यह शायद नंबर टू पोलिंग ऑफिसर टू आपको आपको बता देगा नहीं तो आपका अपना इंट हो रही है तो उसे करेक्ट करा सकते हैं और चीजों को देखकर सीखने का जो और हो है वो कुछ और ही रहता है जब कोई विजिटिंग विस्टर आता है क्योंकि माइक्रो जर्वर के तौर पर जर्नल ऑफ्जर्वर या उनके सहायक आपसे मिलने आते हैं आपसे कुछ हैं A.D.S. के अंदर हैं वो सारी चीज़ें आपको पता होती हैं इलेक्शन करते समय आप किसी भी तरह की जुंजलाट से किसी भी तरह की जल्दबाजी से जरूर बते लेकिन आलस्पना का काम नहीं होना चाहिए यह एक टीमवर्क है टीमवर्क को लेकर लोगों को मोटिव आने और उसे सवारने के लिए आपकी तरह ही रिस्पॉंसिबल है उनको भी इंकरेज करें एक साब सुतरे बातवरन में काम करें कोशिश करें कि एलेक्शन प्रॉप प्रॉसेस बहुत अच्छे से रेगुलेट हो वोटर परसेंटेज शाही को लगाया जा रहा है एंट्री 300-500 मिटर कोई हो हला अगर हो भी रहा है तो कोई बहुत बुरी बात नहीं है आपको पीठासी नदिकारी के साथ भी कनेक्शन में रहना है एक दो जगे वहाँ पर आपके साइन होंगे वहाँ आप साइन अबस्ते करवाएं और खुद भी साइन करें और इसके लावा कुछ गोशना जो है पीठासी नदिकारी डेवन पर करेंगे अगर आपकी उपस्तेती उस समय वहाँ होती है तो कोशच करें चीज़ों को अबसर्ब करें इलेक्शन का एक टूरिजम भी होता है तो उस टूरिजम के कॉंटेक्स में टूरिस्ट बनिए चीज़ों को अनंद लीज है कि इलेक्शन एक normal work नहीं है एक special वोग है इसलिए special attention की जरूर्थ है जयादा relaxed भी नहीं होना है हमें relax रहते हुए attentive और अलर्ट सब्सकें बिने का ध्यान रखते रहे हलका अपनी एसी प्रप्रेशन रखे जिसमें आप अपने साथ कुछ खाने पीने का सामान रख सकते हैं पानी आपको आवशकता पीते रहना है और आपको अपनी पूलिंग टीम की हेल्प करनी है जब मद्दान का समय समाफ्थ हो जाए और अगर पाइन में लोग नहीं है तो पीठासी नदिकारी को दस या पंदर मिट पहले बता दे कि वो मद्दान समफ्थी की घोशना कर सकते हैं और जैसे ही घोशना होगी तैसमें पर आप सारी एंट्रीज को मैच करने के बाद जो की खासकर रजिस्टर्स में और परचियों में और उसके बाद वैलिट मशीन के अंदर कितने बोट काउंट हो गया यह सब अगर कैलकुलेटेड है आप आराम से इसको क्लोज का बटन देवा सकते हैं और यहां सर्मद्दान सुरक्षित 80-90% कंप्लीट हो गया उसके बाद पैकिंग का काम होता है प्रमानी करन का काम होता है स उनके दरोयार को बरदाशन ही करते तो चीजें बहुत अच्छे से हो जाती है अंत में अपनी रिपोर्ट को भरें और रिपोर्ट को लेकर मैं समझाईश दूगा कि आप अपने पास एक डाइडिक एडिशनल रखें जहां बहुत सारी चीजों को नोटिफाई करेंगे और डिस्पले पर फाइनल रिपोर्ट को भरने से पहले आप उस रफ रिपोर्ट को भरें कोशिश करें की आप शांत महाल में अपना काम कर लें चोगी बाद में जब एलेक्छन कंप्लीट हो चाता है मश्यून आपको लेने आती है और वहाँ जब सामन देने जाते हैं तो तरह के वीडियो के लिए भी तब तक के लिए जुने के लिए धन्यवाद आगे मिलते हैं नए वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार धन्यवाद